तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका रिवाइव Coding में। यहाँ बेसिकली यार हम Nested Routing के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। Nested Routing क्या होती है, ठीक है, इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लो कि आपका एक प्रोडक्ट नाम का पेज है, ठीक है, तो आपने स्लैश प्रोडक्ट नाम से एक राउट बना ली, जिस तरह से हमने अभी तक राउट्स बनाई थी। अब इसी के अंदर मान लो कि मेरे दो लिंक्स हैं, ठीक है, एक फीचर नाम का लिंक है, एक न्यू नाम का लिंक है, ठीक है। अब यार अगर मैं, मैं चाहता हूँ कि यार अगर मैं इस फीचर पे क्लिक करूँ, ठीक है, तो यहाँ एक छोटा सा सेक्शन खुल जाए, ठीक है, एक छोटा सा सेक्शन खुल जाए जिसमें कि मेरे सारे फीचर्स देखते हैं इस प्रोडक्ट के बारे में, ठीक। मगर अगर मैं इस न्यू पे क्लिक करूँ, ठीक है, तो फिर क्या होना चाहिए कि यार मैं नया प्रोडक्ट ऐड करना चाहता हूँ, तो वो फिर मेरे एक नया टैब खुल जाए जिसके अंदर मैं न्यू प्रोडक्ट अपनी लिस्ट कर सकूँ, ठीक है। तो मान लो मैं ऐसा दो टैब चाहता हूँ, ठीक, और मैं इसके लिए क्या, मैं कोई दूसरा दूसरा अलग अलग राउट नहीं चाहता। मान लो मैं इस बटन पे क्लिक करूँ तो ये वाला पेज खुल जाए, इस बटन पे क्लिक करूँ तो ये वाला पेज खुल जाए, ठीक है। और साथ में मैं और क्या चाहता हूँ यार, मैं ये चाहता हूँ कि साथ में जो राउटिंग है ना, राउटिंग चेंज हो, ठीक। मतलब यहाँ अगर प्रोडक्ट दिख रहा है तो अगर मैंने फीचर्स पे क्लिक किया तो अब यहाँ क्या दिखना चाहिए, राउट मेरा चेंज होकर हो जाना चाहिए प्रोडक्ट स्लैश फीचर्स। अगर मैंने इस न्यू पे क्लिक किया तो क्या होना चाहिए, तो मेरा जो राउट है वो चेंज होकर हो जाना चाहिए प्रोडक्ट स्लैश न्यू, जबकि पेज सेम रहना चाहिए, ठीक है, पेज में किसी तरह का डिफरेंस नहीं आना चाहिए, ठीक। तो इसी को बोलते हैं हम Nested Routing, ठीक है। मतलब एक ही एलिमेंट है और एक एलिमेंट के अंदर मैं भाई अगर, अ, जो दूसरे एलिमेंट है उसको नेस्ट करना चाहता हूँ, ठीक है, तो मैं नेस्ट तो कर दिया, बट मैं एट द सेम टाइम उसके राउट्स जो है, राउट्स भी डिफरेंट रखना चाहता हूँ, ताकि मैं ये जो राउट्स है, अगर मेरे को एक राउट है, मान लो दूसरे बंदे को शेयर करना है तो मैं उस राउट को शेयर तो कर सकूँ, है ना। तो इस तरीके से मैं करना चाहता हूँ, तो मैं कैसे करूँगा, ठीक है, इसी चीज़ को हम यहाँ देखेंगे। तो सबसे पहले अपने को आना पड़ेगा कोड एडिटर पे, ठीक। तो चलते हैं यार कोड एडिटर पे आते हैं, ठीक है। और इसके लिए जैसा कि मैंने बोला कि हम ये वाला एग्जाम्पल क्रिएट करने वाले हैं, अभी के टाइम पे यार अगर आप यहाँ देखोगे तो हमारे पास दो राउट्स हैं, ठीक है। पहला तो मेरा होम राउट है, ठीक है, और दूसरा मेरा अबाउट पेज के लिए राउट है। अगर मैं अपने यूआई पे लेके जाऊँ तो यूआई पे देखो मेरा होम पेज है और अबाउट पेज। अगर मैं होम पे क्लिक करूँ तो होम वाला खुलता है और अबाउट पे क्लिक करूँ तो अबाउट वाला खुलता है, ठीक है। तो अब हमें ये केस अटेंड करने के लिए मेरे को एक तीसरा राउट और चाहिए होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि मेरे को एक प्रोडक्ट नाम का राउट बनाना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ अबाउट की जगह पे लिख देता हूँ प्रोडक्ट, ठीक है। और सेम मैं प्रोडक्ट नाम का एक कंपोनेंट भी बनाऊंगा, ठीक। तो यार अभी हमने इस प्रोडक्ट नाम का कोई पेज बनाया नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, एक प्रोडक्ट नाम का पेज बनाएंगे और इसके लिए मैं आऊँगा कंपोनेंट के अंदर और यहाँ इस कंपोनेंट के अंदर आता हूँ और यहाँ एक प्रोडक्ट नाम का पेज बना देता हूँ। तो मैंने लिखा प्रोडक्ट डॉट जे एस एक्स और यहाँ हम यूज़ करेंगे आर एफ सी ई का और ये मेरा हो गया प्रोडक्ट पेज, ठीक है। अब इसको हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ इंपोर्ट करेंगे और यहाँ इस प्रोडक्ट की जगह पर यूज़ कर लेंगे, ठीक है। अब ये चीज़ होने के बाद अब मैं अगर अपने यूआई पे जाऊँ और स्लैश प्रोडक्ट करूँ, ठीक है, P R O D O C T, तो हमारे पास मेरा प्रोडक्ट पेज आ गया, ठीक। बट हम ऐसा तो चाहते नहीं, हम क्या चाहते हैं, हम इसको एक नैव बार में ही ऐड कर देते हैं अपने, ठीक है। तो हम यहाँ नैव बार को अपना ओपन कर लेते हैं और यहाँ मैं एक और लिंक टैग ऐड कर देता हूँ प्रोडक्ट नाम से, ठीक है। यहाँ हमने कॉपी किया और यहाँ चेंज करके इसको कर दिया प्रोडक्ट।
और इस नाम को भी चेंज करके प्रोडक्ट। अब अपनी यूआई पे अगर आए तो हमारे पास एक प्रोडक्ट नाम का राउट आ चुका है, ठीक है। तो ये मेरा प्रोडक्ट पेज हो गया, ठीक है। अब मुझे क्या चाहिए, मुझे इसके नीचे इस प्रोडक्ट पेज पे मेरे को दो लिंक बनाने हैं, ठीक है। क्या बनाने हैं, दो लिंक्स बनाने हैं, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, दो लिंक टैग बनाने के लिए हम बेसिकली यार इसी को कॉपी कर लेते हैं फाइनली, ठीक है। और अपने प्रोडक्ट वाले पेज पे आते हैं और यहाँ इस डिव के अंदर, क्योंकि मेरे को यहाँ दो लिंक बनाना है, सबसे पहले मैं यहाँ लिख देता हूँ कि प्रोडक्ट पेज, इसको मैं ले लेता हूँ एस टू टैग के अंदर। इसके नीचे हम अपने लिंक्स बनाएंगे और यहाँ मैं यूज़ करूँगा लिंक टैग का इंस्टेड ऑफ नैव लिंक का, ठीक है। तो मैं यहाँ यूज़ करूँगा लिंक टैग का, और क्योंकि मेरे को सिर्फ दो बनाने हैं तो मैं यहाँ रखूँगा सिर्फ दो, ठीक है, और तीसरे वाले को हटा देता हूँ। यहाँ लिंक की जगह पे हम अब यहाँ क्या लेंगे यार, हम यहाँ देंगे, मैं तो एक राउट बनाना चाहता हूँ फीचर्स के लिए और एक बनाना चाहता हूँ न्यू नाम से। यहाँ भी हम नाम चेंज कर देंगे न्यू और ऊपर फीचर। देखो यार पीछे से किसी बच्चे के रोने की आवाज़ आ रही होगी, अभी उसको इग्नोर करना, ठीक है, क्योंकि यहाँ बच्चे काफ़ी रोते ही रहते हैं, बहुत रोंदू होते हैं यार बच्चे, मज़ा नहीं आता बच्चों के साथ। सॉरी ये मैंने हटा दिया, हाँ ठीक है। तो अभी मैंने ओके कर दिया। अब मैं अपने प्रोडक्ट पेज पर अगर आपको लेके जाऊँ तो आप देखो यार मेरे पास अब दो आ, ये आ गया, ठीक है, एक फीचर के लिए आ गया, एक न्यू के लिए आ गया, ठीक है। बट फिलहाल मैं क्या करता हूँ, थोड़ी सी स्टाइलिंग देके इसका जो ये है जो अंडरलाइन इसको हटा देता हूँ और इसको अगल बगल में लेके आ जाते हैं, ठीक है। जैसे फीचर यहाँ आ जाएगा, न्यू अपना इधर आ जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ क्या करता हूँ, थोड़ी सी स्टाइलिंग दे देता हूँ। तो यहाँ मैंने बेसिकली इनकी स्टाइल्स दे दी, ठीक है। यहाँ की अगर आप ये देखोगे तो यूएल में हमने डिस्प्ले फ्लेक्स किया हुआ है, गैप दिया टेन पिक्सल्स का, और जो स्टाइल्स हैं, ठीक है, मतलब जो बाय डिफ़ॉल्ट स्टाइल होती है उसको चेंज करने के लिए, ख़त्म करने के लिए हमने लिस्ट स्टाइल टाइप का यूज़ किया है, जिसको हमने नन दिया, ठीक है फाइनली। और यहाँ जो लिंक्स हैं, लिंक्स के ऊपर मैंने टेक्स्ट डेकोरेटर को नन दिया है ताकि इनकी जो डिफ़ॉल्ट अंडरलाइन वाली स्टाइल है वो हट जाए, ठीक है। तो अब मेरे पास ये लिंक है, ठीक है, और ये मेरे फीचर है और ये मेरा न्यू है, ठीक है। अभी के टाइम पे अगर आप यहाँ देखो राउट तो चेंज हो रहे हैं बट यहाँ कुछ है नहीं, ठीक है। क्यों? क्योंकि अभी हमारे कुछ पाथ बने ही नहीं है। अगर यहाँ इस न्यू को हिट करें तो हमारे पास ये हम इस न्यू पे जा रहे हैं, ठीक है, न्यू पे जा रहे हैं, ओके, ठीक है। और यार अगर मैं यहाँ इस फीचर्स पे क्लिक करूँ तो हम फीचर्स पे जा रहे हैं, स्लैश फीचर्स पे, ठीक है। तो अब बेसिकली यहाँ क्या हो रहा है कि यार मैं ये तो चाहता नहीं हूँ, ठीक है, कि अगर हम यहाँ स्लैश फीचर्स और यहाँ स्लैश न्यू करके यहाँ पाथ बने, हम क्या चाहते हैं product slash features product slash new करके बने, राइट, ठीक है। आ, मतलब ये जो मेरा फॉरवर्ड स्लैश है यार मैं इसको यहाँ से हटा दूंगा, ठीक है, यहाँ से हटा दूंगा, यहाँ से हटा दूंगा, और मैं इसको सेव करूँ तो आप यहाँ देखो कि अगर मैं यहाँ आऊँ मैंने फीचर पे क्लिक किया तो अब मेरा राउट बनना है प्रोडक्ट स्लैश फीचर्स का, ठीक है। और मैं बैक करूँ, दोबारा से मैं न्यू पे क्लिक करूँ तो प्रोडक्ट स्लैश न्यू पे मेरा राउट बनना है, ठीक है। तो इस तरीके से पहले बात तो कोई ये ध्यान देना है, ठीक है। तो हम ये एक चीज़ करेंगे। दूसरी चीज़ जो हम करेंगे वो अब हमने को यहाँ राउट डिफाइन करना है, ठीक है, क्योंकि इन राउट्स के लिए मेरे पास कोई पेज नहीं है अभी तक, तो इसीलिए पेज नॉट फाउंड आ रहा है, राइट। तो हम सबसे पहले एक काम करते हैं, इन राउट्स को भी यहाँ अपने इस ऐप डॉट जे एस एक्स के अंदर अपने को डिफाइन करना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी आप देखोगे तो यार ये जो मेरा राउट्स बनना है, ठीक है, ये स्लैश फीचर्स नाम का किसके अंदर बना है, प्रोडक्ट के अंदर बनना। उसी तरीके से जो मेरा न्यू नाम का राउट्स बनेगा वो भी कहाँ बनेगा, इस प्रोडक्ट के अंदर बनेगा, ठीक है। तो हम यहाँ क्या करेंगे, हम यहाँ कॉन्सेप्ट आता है फिर Nested Routing का, ठीक है। तो मैं बेसिकली अब जो मेरा यहाँ राउट बनाऊंगा वो क्या करूँगा, ये राउट जो नया राउट्स होंगे, ठीक है, वो मैं डिफाइन करूँगा इस प्रोडक्ट वाले राउट्स के अंदर, ठीक है, प्रोडक्ट वाले राउट के अंदर डिफाइन करूँगा, ठीक है, ध्यान देना इस बात को। तो मैंने अब यहाँ दो और राउट्स बना रहा हूँ, ठीक है, सेम जिस तरीके से हम राउट्स बनाते हैं वैसे ही एक बनाऊंगा फीचर्स नाम से, एक बनाऊंगा फीचर्स नाम से और एक बनाऊंगा भाई मैं न्यू नाम से, ठीक है। तो मैंने अब बना दिया एक फीचर्स और एक न्यू, ठीक है। अब मेरे को यार बेसिकली अगर मैं ये ना देना चाहूँ तो मैं ये ऐसे भी रख सकता हूँ, ठीक है। इसका भी मतलब सेम ही है कि product slash features, product slash new, ठीक है। तो अब ये जो राउट्स हैं, अगर आप यहाँ देखोगे ना, ये देखो मैंने इस राउट के अंदर ही राउट्स डिफाइन किए, ठीक है, इस बात को ध्यान में रखना, ठीक। और साथ में अब मेरे को फीचर्स के लिए एक अलग कंपोनेंट भी मेरे को रेंडर करना है और यहाँ न्यू के लिए भी मेरे को अलग कंपोनेंट बनाना है, राइट। तो मैं यहाँ दो और कंपोनेंट बना लेता हूँ, ठीक है। एक बनाऊंगा फीचर्स के लिए और एक बनाऊंगा न्यू के लिए। और यहाँ मैं लिख देता हूँ this is my feature page. इसी तरीके से यार मैं एक और कंपोनेंट बनाऊंगा जिसका मैं नाम रखूंगा न्यू डॉट जे एस एक्स। यहाँ भी हम सेम काम करेंगे but this is my new page. अब आप बोलोगे कि यार हमने ये दोनों बना तो लिए, ठीक है, बट अभी तक हमने इसको यूज़ तो किया नहीं है, ना ही फीचर्स को यूज़ किया है और ना ही मैंने अपने न्यू वाले को यूज़ किया, ठीक है। हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ आएंगे अपने इस ऐप डॉट जे एस एक्स के अंदर और यहाँ इन दोनों को इंपोर्ट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ मैं लिखूंगा फीचर्स, ठीक है, और हमने इंपोर्ट कर लिया फीचर को, और मैं सेम न्यू की न्यू की जगह पे मैं क्या रेंडर करना चाहता हूँ, न्यू वाला कंपोनेंट, तो मैंने यहाँ न्यू को रेंडर कर दिया, मैंने लिखा न्यू, राइट। बट यार यहाँ न्यू नाम का कुछ बना नहीं है, क्यों? क्योंकि मैंने यहाँ नाम चेंज करना शायद भूल गया हूँ, तो मैं इस फीचर्स का नाम चेंज करके न्यू कर देता हूँ सबसे पहले, ठीक है, ताकि मेरे सिस्टम को पता चले कि भाई ये न्यू नाम का कंपोनेंट है, राइट। मैंने यहाँ भी आया और यहाँ भी मैंने इसको न्यू में चेंज कर दिया। अब अगर मैं अपने इस ऐप डॉट जे एस एक्स के अंदर आता हूँ और इस न्यू को इंपोर्ट करने की कोशिश करता हूँ तो यस, हम अब कर पा रहे हैं, ठीक है। अब अगर आप यहाँ जाओगे, ठीक है, अगर मैं फीचर्स पे क्लिक करूँ या न्यू पे क्लिक करूँ, जरा ध्यान देना क्या हो रहा है। अगर मैं फीचर्स पे क्लिक किया, पाथ तो बन रहा है मगर कंटेंट कुछ नहीं आया, ठीक है। न्यू पे क्लिक किया, पाथ बन रहा है, कंटेंट कुछ नहीं आया, बट जरा ध्यान देना अब मेरा नॉट फाउंड पेज नहीं आ रहा। इसका मतलब क्या है, भाई पेज तो मिल रहा है बट जो मैं कंटेंट जो मैं रेंडर कराना चाहता हूँ, this is my feature page, this is my new page, ये नहीं रेंडर हो रहा, ठीक है। तो अब इसको रेंडर करने के लिए मेरे को क्या करना पड़ता है, मुझे यूज़ करना पड़ता है Outlet का।
अब ध्यान देना, एक Outlet नाम का कंपोनेंट होता है, हम उसको यूज़ करते हैं, ठीक है। बट ये कंपोनेंट हम यूज़ कहाँ करते हैं, तो हम इसको यूज़ करते हैं पेरेंट के अंदर, ठीक है। तो पेरेंट मेरा कौन है, देखो इसका भी पेरेंट कौन है, प्रोडक्ट, इसका भी पेरेंट कौन है, प्रोडक्ट, है ना। तो दोनों का पेरेंट कौन है, प्रोडक्ट है, ठीक है। तो हम प्रोडक्ट वाले पेज पे जाएंगे, ठीक है, यहाँ आए और उसके बाद मैं यहाँ React Router डोम से और एक चीज़ इंपोर्ट करूँगा जिसको मैं बोलूँगा, क्या बोलूँगा, मैं बोलूँगा Outlet, ठीक है। तो हम एक और कंपोनेंट यहाँ से इंपोर्ट करेंगे Outlet नाम से, ठीक। अभी Outlet क्या करेगा, Outlet ये करेगा कि भाई जो भी ये जो फीचर्स है ना, ठीक है, ये फीचर्स क्योंकि इसके अंदर है, प्रोडक्ट के अंदर है, ठीक है, तो जो भी ये वाली चीज़ रेंडर होगी ये होगी कहाँ, ठीक है, तो उस पोजीशन को हम डिफाइन करते हैं Outlet की मदद से। तो इसके अंदर का कंटेंट कहाँ रेंडर होगा, इसके अंदर का कंटेंट कहाँ रेंडर होगा, वो डिफाइन करते हैं हम Outlet से, ठीक है, ध्यान देना इस बात को। तो जब मैं इस प्रोडक्ट के अंदर आता हूँ और इस Outlet को यूज़ करता हूँ, अब मैं इस Outlet से पोजीशन, पोजीशन डिफाइन कर रहा हूँ कि भाई ये जो कंटेंट है रेंडर कहाँ होगा। तो मैंने बोला कि भाई सबसे पहले तो मेरे ये जो यूएल टैग है पहले वो रेंडर होगा और उसके बाद मेरा ये Outlet वाला जो भी कंटेंट मैं वहाँ से भेज रहा हूँ फीचर्स के अंदर या फिर दूसरे वाले पेज के अंदर, वो इसके बाद रेंडर होना चाहिए, ठीक है। तो अगर आप अब आओगे यहाँ तो देखो यार फीचर्स और न्यू पेज के बाद मेरा आ गया this is my new page, ठीक है, this is my new page, क्योंकि अभी मैंने न्यू पे क्लिक किया, यहाँ देखो प्रोडक्ट स्लैश न्यू, अगर मैं फीचर्स पे क्लिक करूँ तो अब मेरा आ गया this is my feature page, ठीक है, this is my feature page. New पे क्लिक करूँ this is my new page, ठीक है। अब मैंने बोला ना इसकी पोजीशन डिपेंड करती है, अगर मैंने मान लो कि इसकी पोजीशन उठा के यहाँ से हटा दी और मान लो कि यार मैंने इसको नैव लिंक के ऊपर लगा दिया, ठीक है, यहाँ मेरा नैव बार शुरू हो रहा है, मतलब ये मेरा लिंक्स वाला यूएल टैग है, अगर मैंने इसको ऊपर कर दिया ना तो अब ये जो मेरा कंपोनेंट है ना ये इसके ऊपर रेंडर होने लगेगा, ठीक है। आपको दिखाता हूँ, देखो अब ये इस लिंक के ऊपर रेंडर होने लगा। अगर मैंने फीचर पे क्लिक किया this is my feature page, अगर मैंने न्यू पे क्लिक किया तो this is my new page. तो यार इस चीज़ को बड़ा ध्यान देना, ठीक है। ये जो Outlet की पोजीशंस हैं ये पोजीशन मैटर करती है जब आपका यूआई रेंडर होगा, ठीक है। तो इसलिए हम इसको कहाँ रखेंगे, नीचे रखेंगे, ठीक है। और मैं चाहूँ तो यार इसको एक बॉक्स तरह का भी दिखा सकता हूँ, ठीक है, ताकि आपको लगे कि हाँ भाई चलो ठीक है ये इसका कंटेंट ही है। तो मान लो कि इसको हम थोड़ी सी स्टाइलिंग भी दे देते हैं इस Outlet वाले पार्ट को, ठीक ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इंस्टेड ऑफ कि भाई मैं हर एक एलिमेंट को अलग अलग जगह स्टाइल दूँ, ठीक है, तो मैं क्या मैं काम कर सकता हूँ भाई, मैंने एक डिव ले लिया, ठीक है, एक डिव ले लिया और इसी डिव के इस डिव के अंदर इस Outlet को रैप कर दिया और यही स्टाइल दे दी, ठीक है। तो अब आप यहाँ देखोगे तो यार यहाँ मैंने बेसिकली क्या किया, बस कुछ नहीं किया, एक बॉर्डर ऐड किया, बॉर्डर के बाद यहाँ बगल में यार मार्जिन ऐड कर दिया और उसके अंदर थोड़ी पैडिंग ऐड कर दिया। अगर मैं इसको 0.5 आर ई एम ना करके मान लो 1 भी कर दूँ तो थोड़ा ज़्यादा ही अच्छा लगेगा वैसे, ठीक है। तो ये 1 आर ई एम हो गया। तो अब आप यहाँ देख रहे हो कि फीचर्स पे क्लिक किया तो this is my feature page, मतलब फीचर पेज के अंदर आप कुछ भी डाल सकते हो, राइट। और न्यू पे क्लिक किया तो ये न्यू पेज, ठीक है। तो इस तरीके से आप स्टाइल दे सकते हैं। कॉमन अगर आपको स्टाइल देना है तो आप यहाँ डायरेक्टली इस Outlet के ऊपर एक डिव बना के दे दो, ठीक है। बट अगर मान लो आप ये चाहते हो कि नहीं यार मेरे को हर एक कंपोनेंट का अलग अलग स्टाइल देना है तो आप वो भी अंदर कर सकते हो। अंदर तो आप स्टाइल दे ही सकते हो, इस तरीके से बाहर भी स्टाइल दे सकते हो, ठीक है। तो दैट्स हाउ कि भैया आप Nested Routing फॉर्म कर सकते हो, ठीक है। और ये कॉम्प्लेक्स तरह की Nested Routing होगी, सिंपल करने के लिए कुछ भी नहीं है, अगर आपको मान लो आप नहीं चाहते कि यार मैं इसके अंदर ये चीज़ रेंडर करूँ, ठीक है, तो आप ये बाहर ही अपना कंपोनेंट बना लो, बट आपको Outlet का इस तरीके से यूज़ करना है, ठीक है। तो आपको ये चीज़ समझ में आ गई कि हम Nested Routing किस तरीके से परफॉर्म करते हैं React के अंदर, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम ये देखेंगे कि इंडेक्स राउट क्या होते हैं, ठीक है। इंडेक्स राउट मतलब देखो अभी के टाइम पे अगर आप यहाँ आओगे, अगर मैं इस पेज को रिफ्रेश करूँ, ठीक है, प्रोडक्ट को अगर मैं रिफ्रेश कर दूँ, ठीक, तो क्या हो रहा है, तो बेसिकली यार ये ब्लैंक आ रहा है, है ना, ये ब्लैंक आ रहा है, मतलब इसके अंदर कुछ भी कंटेंट नहीं आ रहा। बट बाय डिफॉल्ट क्या होना चाहिए था, बाय डिफॉल्ट ये होना चाहिए था कि यार ये जो फीचर्स है ये बाय डिफॉल्ट फीचर्स वाला दिखना चाहिए था, और जब मैं मान लो क्लिक कर रहा हूँ न्यू पे तो न्यू वाला आ जाना चाहिए था, ठीक है। मतलब बिहेवियर तो कुछ ऐसा होना चाहिए था ना। अब ये अगर मैं डायरेक्ट आपको लेके आऊँ, ठीक है, और ये जो डिव है, डिव अगर मैं इस तरह से खाली दिखे, अजीब सा नहीं लग रहा, ठीक है, हम प्रोडक्ट वाले पेज पे तो हैं मगर मेरे पास कुछ दिख नहीं रहा, ठीक है, ठीक है। तो यार मान लो अगर मैं इस तरह का भी बिहेवियर अचीव करना चाहता हूँ तो मैं किस तरीके से करूँगा, ठीक है, तो उसी को हम बोलते हैं Index Routing, ठीक। चलो यार इस बिहेवियर को हम बेसिकली अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखेंगे, ठीक है। तो आई थिंक यार आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी, और जो नहीं समझ में आया प्लीज़ comment सेक्शन में पूछ सकते हो मेरे से, वैसे भी मैं आंसर करने के लिए आपको कोई मना नहीं करता, ठीक है। तो चलो मिलते फिर हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and good bye.